Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज हम ये प्यारा सा निटिंग पैटर्न बनाना सीखेंगे। केवल चार सिलाई में बनने वाला ये डिज़ाइन है। बहुत ही इजी डिज़ाइन है ये। बिगनर्स भी इस डिज़ाइन को बहुत ही आराम से बना सकते हैं। जिन्होंने अभी अभी बनाई बुनाई सीखी है वो भी इस डिज़ाइन को आराम से बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये जो डिज़ाइन है चार सिलाई में बनता है और चार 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 करके हमने फंदे इस डिज़ाइन को बनाने के लिए लेने हैं, ठीक है। और एक फंदा एक्स्ट्रा लेना है लास्ट में, फोर के मल्टीपल पे चार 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 चार, ठीक है। इस तरह से फंदे लेंगे और लास्ट में एक फंदा एक्स्ट्रा डालेंगे। देखिए इसकी ब्यूटीफुल सी राइट साइड और ये है इसका बैक साइड, उल्टी तरफ से ये ऐसे दिखता है और ये है इसका फ्रंट साइड। डिज़ाइन स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक भी करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। तो चलो स्टार्ट करते हैं इसे बनाना। ये देखो फ्रेंड्स, मैंने इस पे 21 स्टिचेस डाले हैं, 21 फंदे मैंने इस पे डाले हैं, चार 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 करके मैंने फंदे डाले हैं, प्लस मैंने एक फंदा एक्स्ट्रा करा है। चार चार फंदे मैंने पांच बार डाले हैं तो 20 फंदे डिज़ाइन के लिए हैं और एक फंदा एक्स्ट्रा मैंने इस पे डाला है। तो आप भी इसी तरह से फंदे डालिएगा। पहले बॉर्डर बनाएंगे, बॉर्डर बनाने के बाद उल्टी तरफ से बैक साइड से इसमें पहली सिलाई आती है, ठीक है। चार सिलाई का ये डिज़ाइन है तो चारों सिलाई आप ध्यान से देखिएगा। तो देखिए पहला फंदा एज टीचर इसे उल्टा ही उतारेंगे। उल्टी तरफ से हमने डिज़ाइन स्टार्ट करना है। फर्स्ट और बैक साइड, ये बैक साइड है इसकी। अब देखिए इस तीन फंदों पे सिलाई डालेंगे, तीन फंदों पे सिलाई इस तरह से डालेंगे। ये देखिए तीन फंदों पे डालेंगे और तीन फंदों पे हमने यहाँ पे तीन फंदे बनाने हैं। एक फंदा ये बनाना है, बनाया, ठीक है। फिर एक बार सिलाई पे धागा घुमाएंगे, दो फंदे, और फिर से एक फंदा और बनाएंगे इन तीन फंदों पे सिलाई डाल के। देखिए यहाँ पे तीन फंदों के हमने तीन फंदे बनाने हैं, ठीक है। फिर एक फंदा उल्टा बनाएंगे, इसके बाद फिर से तीन फंदों पे सिलाई डालेंगे और तीन फंदों के तीन फंदे यहाँ पे बनाएंगे। एक फंदा, दूसरा फंदा इस तरह से बनाएंगे सिलाई पे धागा घुमा के, और तीसरा फंदा वापस इन तीन फंदों पे सिलाई डाल के बनाएंगे। तीन का तीन यहाँ पे करना है। तो पूरी सिलाई हमने इसी तरह से बुनी। एक फंदा उल्टा बनाना है, तीन फंदों के तीन फंदे बनाने हैं। तीन फंदों पे सिलाई डाल के एक फंदा ये, दो फंदा और तीसरा फंदा ये। फिर से देखिए एक फंदा उल्टा बनाएंगे, तीन फंदों पे सिलाई डालेंगे, तीन फंदों के यहाँ पे तीन फंदे बनाएंगे, एक, दो और तीन। फिर से एक फंदा उल्टा बनाएंगे, तीन फंदों का यहाँ पे एक फंदा बनाएंगे, एक, दो और तीन।
तो इस तरह से हमने पहली सिलाई बनानी है उल्टी तरफ से, लास्ट का फंदा एज स्टिच, इसे उल्टा भी बनाएंगे। तो देखिए पहली सिलाई इस तरह से बनानी है। अब देखिए दूसरी सिलाई सीधी तरफ से, पहला फंदा एज स्टिच है, इसे सीधा उतारेंगे। इसके बाद पूरी सिलाई सीधी सीधी बनाएंगे। ये जो डिज़ाइन है ना, ये उल्टी तरफ से डलता है और सीधी तरफ से पूरा सीधा सीधा हर बार बुना जाता है। सीधी तरफ से हमने इसे पूरा सीधा सीधा बन के बना के कंप्लीट करना है। तो दूसरी सिलाई हमने सीधा बुन के पूरा करना है। ये देखिए यहाँ पे दो सिलाइयाँ मैंने यहाँ पे बना दी है, ठीक है। अब देखिए तीसरी सिलाई उल्टी तरफ से, पहला फंदा एज स्टिच से उल्टा उतारेंगे। इसके बाद दो फंदे उल्टे बनाएंगे, एक और दो। अब इसके बाद हमने फर्स्ट रो जैसे ही बनाना है, तीन फंदों का एक फंदा करेंगे, जैसे हमने फर्स्ट रो पे बनाया था, एक ये, फिर सिलाई पे धागा इस तरह से घुमाएंगे, दो फंदे और एक और फंदा, तीन फंदे, फिर एक फंदा उल्टा, फिर तीन फंदों पे सिलाई डालेंगे, तीन का तीन बनाएंगे यहाँ पे इस तरह से उल्टा बुनते हुए, फिर एक फंदा उल्टा, फिर तीन फंदों के तीन फंदे बनाएंगे इस तरह से, एक फंदा ये, दूसरा फंदा ये और तीसरा फंदा ये, फिर एक फंदा उल्टा, फिर तीन फंदों पे सिलाई डालेंगे, तीन के यहाँ पे तीन फंदे बनाएंगे इस तरह से उल्टा बुनते हुए। इस तरह से करते करते लास्ट में हमारे तीन फंदे बचेंगे, तीनों को हमने उल्टा बनाना है। तो थर्ड रो हमने इस तरह से बनानी। देखिए लास्ट में हमारे यहाँ पे तीन फंदे उल्टे आए, इस साइड भी हमारे तीन फंदे, देखिए एक एस स्टिच है और दो फंदा उल्टा, ऐसे ही यहाँ पे एक एस स्टिच है और दो फंदे उल्टे। तो दोनों साइड से हमारे तीन तीन फंदे आएंगे। बीच में हमने बिल्कुल फर्स्ट रो जैसे बनाना है, तीन का तीन बनाना है, एक फंदा उल्टा बनाना है, फिर तीन के तीन बनाने हैं, एक फंदा उल्टा बनाना है, ठीक है। अब देखिए चौथी सिलाई सीधी तरफ से, फोर्थ रो राइट साइड, पहला फंदा स्टिच से सीधा उतारेंगे। इसके बाद पूरी सिलाई हमने सीधी सीधी बना के इसे कंप्लीट करना है। सीधी तरफ से हर बार हम सीधा ही बनाएंगे, डिज़ाइन हम उल्टी तरफ से डालेंगे।
यहाँ पे हमारी चौथी सिलाई ये सीधी सीधी बन गई। चार सिलाई का ही ये डिज़ाइन है। देखिए फ्रेंड्स, इसमें डिज़ाइन अब दिखाई देने लगा है। इन्हीं चार सिलाइयों को हमने बार बार रिपीट करते हुए जाना है। देखिए एक बार फिर से मैं आपको फर्स्ट रो बना के दिखाती हूँ। यहाँ से मैं फिर से फर्स्ट रो बना रही हूँ। पहला फंदा एस टी जिसे उल्टा उतारेंगे, तीन फंदों पे सिलाई डालेंगे, तीन का तीन फंदा बनाएंगे इस तरह से उल्टा बुनते हुए, एक, दो और तीन। ठीक है, फिर एक फंदा उल्टा, फिर से तीन फंदों पे सिलाई डालेंगे इस तरह से और तीन का यहाँ पे तीन बनाएंगे, एक फंदा ये, फिर दूसरा फंदा सिलाई पे घुमा के फंदा बनाएंगे और तीसरा फंदा फिर से देखिए इस तरह से, फिर एक फंदा उल्टा, फिर तीन के तीन करेंगे, तीन फंदों पे सिलाई डालेंगे ऐसे और तीन फंदों के तीन फंदे बनाएंगे उल्टा बुनते हुए, फिर एक फंदा उल्टा, फिर तीन फंदों के तीन फंदे, एक, दो और तीन, फिर एक फंदा उल्टा, फिर तीन फंदों के तीन फंदे यहाँ पे करने हैं। इस तरह से एच वाला फंदा हम उल्टा बनाएंगे। तो देखिए इस तरह से मैंने यहाँ पे फर्स्ट रो लगाई है। इन्हीं चार सिलाइयों को जो मैंने पहले चार सिलाइयाँ बताई थी उन्हीं चार सिलाइयों को रिपीट करते हुए जाएंगे तो ये डिज़ाइन देखिए हमारा इस तरह से ब्यूटीफुल सा डिज़ाइन हमारा बनता है। तो आप बनाइए इसे और मुझे कमेंट करके बताइएगा आपको डिज़ाइन कैसा लगा। देखिए जब हम इससे ज़्यादा बुनेंगे तो ये इस तरह से ये कुछ दिखाई देगा। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।